आपके पास moto e13 है या फिर कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप फ़ोन का सेटअप कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इंग्लिश लैंग्वेज में ये फ़ोन अभी एक्टिव है, तो इंग्लिश लैंग्वेज से ही स्टार्ट कर लेंगे और यहाँ पे ना आप सिम इंसर्ट कर देंगे। तो लेफ़्ट साइड में आपको सिम ट्रे देखने को मिलेगी, इसको निकाल लेना है। तो यहाँ पे ना आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, यानी कि कार्ड स्लॉट दे रखा है यहाँ पे, देख सकते हैं। और ऐसे आपको सिम लगा लेनी है। इसके बाद नेटवर्क आ जाएगा, वेट कर लेंगे। और डेटा प्रेफरेंस किसको देना है, सिम वन को या सिम टू को? सिम वन के लिए चूज़ कर लेंगे। कॉलिंग के लिए ये वाला, और एसएमएस के लिए आप देख लेंगे। वाईफाई को हम सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक करके कंटिन्यू क्लिक कर लेंगे और इसके बाद इसको आप ऑन रखेंगे, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू एक्सेप्ट कर लेंगे। और पिन हम बाद में सेट करेंगे, स्क्रीन लॉक पिन कह रहा है, स्किप कर देंगे इसको, स्किप एनीवे। और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नॉट नाउ, नॉट नाउ कर देंगे इसको भी। और लाइट मोड पे क्लिक करके बटन वाले को नेक्स्ट कर देंगे और डन पे क्लिक कर देंगे। नो थैंक्स कर लेंगे इसको। तो इस टाइप से आप यहाँ पे फ़ोन का सेटअप कंप्लीट कर लीजिएगा। और एंड्रॉयड सेटअप अगर आपको देखने को मिलता है इधर से, तो आप यहाँ पे google account लॉगिन कर लेंगे ना प्ले स्टोर वगैरह, तो एंड्रॉयड सेटअप आपका रिमूव हो जाएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।